नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में हम जो कक्षा 11 है उसका सिक्स चैप्टर कार्य ऊर्जा एवं शक्ति का सेवेंथ एग्जाम्पल यहाँ पर लेकर चल रहे हैं। एग्जाम्पल क्या है एक बार पहले वो सुन लीजिए, समझ लीजिए। स्मॉल एम द्रव्यमान का एक गोलक एल लंबाई की हल्की डोरी से लटका हुआ है। इसके निम्नतम बिंदु ए पर क्षैतिज वेग वी जीरो इस प्रकार लगाया जाता है कि ऊर्ध्वाधर तल में अर्धवृत्ताकार प्रक्षेप्य पथ को इस प्रकार तय करता है कि डोरी केवल उच्चतम बिंदु सी पर ढीली होती है। एक डायग्राम हमारे को क्वेश्चन में दे रखा है। निम्न राशियों के लिए व्यंजक प्राप्त कीजिए। हमारे को जो लोअर बिंदु है, निचला भाग है, उसके ऊपर वेलोसिटी v zero find out करनी है। बिंदु बी और सी पर गोलक की चाल ज्ञात करनी है। बिंदु बी और सी पर गतिज ऊर्जाओं का अनुपात ज्ञात करना है और गोलक के बिंदु सी पर पहुंचने के बाद पथ, पथ की जो प्रकृति है दोस्तों वो कैसी होती है वो हमें ज्ञात करनी है। तो बहुत सारी चीज़ें हमारे को इसमें पूछी है और उन की वैल्यू हमें अब फाइंड आउट करनी है। हमारे को जो डायग्राम दे रखा है इस डायग्राम को एक बार फिर से यहाँ पर हम समझते हैं। इस डायग्राम के अंदर हमारे को एक सर्कुलर के रूप में पथ दे रखा है। यहाँ पर एक गोलक यहाँ से बंधा हुआ है दोस्तों, और वहाँ से यहाँ पर कोई पिंड बंधा हुआ है और वो इस तरीके से घूमता है। इस वृत्ताकार पथ के अंदर हमारे को तीन बिंदु दे रखे हैं। एक बिंदु ए, दूसरा वाला बिंदु यहाँ पर ठीक इसके लंबवत दिशा में, यह है बिंदु बी, और तीसरा बिंदु इसके ठीक ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर, ये बिंदु दे रखा है दोस्तों सी। तीनों बिंदुओं पर जो वेलोसिटी है दोस्तों वो हम यहाँ पर कंसीडर कर लेते हैं। ये वेलोसिटी दे रखी है क्वेश्चन में वी नॉट. इस बिंदु पर जो वेलोसिटी है वो हम कंसीडर कर लेते हैं वी बी, और इस बिंदु पर जो वेलोसिटी है दोस्तों वो हम कंसीडर कर लेते हैं वी सी। हमें यहाँ पर दोस्तों की जो बिंदु ए, बी और सी तीनों पर जो वेलोसिटी है वो हमें ज्ञात करनी है। अब तीनों पर जो वेलोसिटी है वो कैसे ज्ञात करेंगे? गतिज ऊर्जा ज्ञात करनी इस बिंदु और इस बिंदु पर, तो उसके लिए हमें वेलोसिटी की आवश्यकता पड़ेगी। बिंदु ए पर, बी पर और सी पर भी चाल की जरूरत पड़ेगी। तो सर्वप्रथम मैं बात करता हूँ इस बिंदु के ऊपर जो ऊर्जा है उसकी। तो बिंदु ए, बी और सी पर हम ऊर्जाएं देखेंगे। तो बिंदु ए पर ऊर्जा, तो यहाँ पर जो स्थितिज ऊर्जा है दोस्तों मैं वो कंसिडर कर लेता हूँ जीरो। तो यहाँ पर जो ऊर्जा होगी वो गतिज ऊर्जा के इक्वल ही होगी। तो सर्वप्रथम हम बात करेंगे बिंदु ए पर। तो बिंदु ए पर सिर्फ और सिर्फ गतिज ऊर्जा होगी और वो ही इसकी कुल ऊर्जा के बराबर होगी, एक बट्टा दो एम वी नॉट का स्क्वायर। तो ये हमारे पास में है बिंदु ए पर कुल ऊर्जा। इसको दोस्तों मैं देता हूं इक्वेशन नंबर एक। फिर हम बात करेंगे बिंदु बी पर। तो बिंदु बी पर जो ऊर्जा है, टोटल एनर्जी है, वो हमारे पास में क्या आ जाएगी, एक बट्टा दो गतिज ऊर्जा की वैल्यू है एम वी बी स्क्वायर। यहाँ पर समझ लेंगे गतिज ऊर्जा half M V B square plus में एम जी एच। एच की जो वैल्यू है दोस्तों, यहाँ से लेकर यहाँ तक की जो हाइट है, जो गोलक है वो एल लंबाई की डोरी से बंधा हुआ है, तो हाइट है वो एल हो जाएगी। तो एक बट्टा दो M V B square plus M G L, ये आ गई हमारे पास में इक्वेशन नंबर दो दोस्तों। अब हम बात करते हैं बिंदु सी पर। तो बिंदु सी पर जो एनर्जी है वो भी ई ही रहेगी, क्योंकि यहाँ पर जो पिंड है वो गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन गति कर रहा है। यहाँ पर तनाव बल भी लग रहा है, लेकिन उसके द्वारा ऊर्जा या कार्य में कोई परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि जो विस्थापन है वो सदैव समान बना रहता है। तत्पश्चात इस डोरी में जो तनाव, दोस्तों इस डोरी में यहाँ पर जो तनाव है वो मैं कंसीडर कर लेता हूँ टी ए है। तनाव कितना लग रहा है दोस्तों, टी ए तनाव लग रहा है, लेकिन ये जो तनाव है वो कोई ऊर्जा में परिवर्तन नहीं करता। तत्पश्चात जो टोटल एनर्जी है वो यांत्रिक ऊर्जा है वो कांस्टेंट रहती है, ई के इक्वल ही रहती है। अब बिंदु सी की बात करते हैं, तो बिंदु सी पर जो एनर्जी है वो कितनी रह जाएगी, एक बट्टा दो एम वी सी स्क्वायर, फिर प्लस में एम जी एच। एच की जो वैल्यू है दोस्तों यहाँ से एल और प्लस में एल, एल प्लस में एल, तो ये भी डिस्टेंस है वो एल ही रहेगी। तो एल प्लस में एल जो डिस्टेंस है टोटल वो टू एल हो जाएगी, तो M G into two L, ये आ गई हमारे पास में इक्वेशन नंबर तीन। तो बिंदु ए, बी और सी पर जो टोटल एनर्जी है वो हमें प्राप्त हो चुकी है दोस्तों। अब हम वापस लौटते हैं बिंदु ए पर, और बिंदु ए पर हम न्यूटन का जो दूसरा नियम है उसको यहाँ पर हम अप्लाई करते हैं। बिंदु ए पर फ्री बॉडी डायग्राम के अकॉर्डिंग इस डोरी में तनाव टी ए ऊपर की ओर, एम जी नीचे की ओर, और उन उन दोनों का जो परिणामी है वो हमारे को बताएगा इस डोरी के द्वारा जो उत्पन्न अभिकेंद्रीय बल है उसको। तो यहाँ पर दोस्तों जो टी ए बिंदु ए पर तनाव माइनस में एम जी, क्योंकि ये नीचे की ओर लग रहा है, ये बराबर होगा अभिकेंद्रीय बल के, तो अभिकेंद्रीय बल हो जाएगा M V zero square upon में आर के स्थान पर यहाँ पर दोस्तों एल है। तो ये हमारे पास में आ चुका है दोस्तों। इसको मैं देता हूँ इक्वेशन नंबर चार। ये चारों समीकरणें आप लोगों को समझनी है, अच्छे से समझनी है। अब हम फिर से चलते हैं दोस्तों अब हम यहाँ पर देखेंगे दोस्तों कि जो बिंदु सी है, बिंदु सी पर फ्री बॉडी डायग्राम्स हैं। बिंदु सी के ऊपर तनाव जीरो हो जाएगा। यहाँ पर जो बल mg लगेगा वही बल है वो अभिकेंद्रीय बल के बराबर होगा। तो mg बराबर होगा m V C square upon में एल के। इसको मैं देता हूँ इक्वेशन नंबर चार पाँच। तो यहाँ से इन्हीं इक्वेशंस की सहायता से हम वैल्यू फाइंड आउट करेंगे सबकी। तो सर्वप्रथम आप बात करते हम बात करते हैं यहाँ से m से m कैंसिल हो गया तो वी सी का स्क्वायर हो गया, वो हो गया दोस्तों जी एल के बराबर। वी सी की जो वैल्यू है दोस्तों वो आ गई हमारे पास में अंडररूट में जी इंटू एल, ये आ गई इक्वेशन नंबर छः, इक्वेशन नंबर छः आ गई। तो दोस्तों ये एक वैल्यू हम फाइंड आउट कर चुके हैं, वी सी की वैल्यू ज्ञात कर चुके हैं। दोस्तों इस वी सी स्क्वायर का मान यदि हम यहाँ पर पुट कर दें, इस बिंदु पर पुट कर दें, तो हमारे पास में ऊर्जा की वैल्यू आ जाएगी। तो मैं यहाँ पर यहाँ से समीकरण समीकरण जो छः है उसको उठाकर मैं समीकरण तीन में पुट कर देता हूँ। तो यहाँ से हमारे पास में क्या निकलेगा दोस्तों, अब यहाँ पर समीकरण तीन में समीकरण छः को रखने पर, छः को रखने पर तीन के अंदर छः को रख देंगे तो E is equal to half M V C square की जो वैल्यू है दोस्तों वो है G into L, G into L plus two M G L. तो ये हाफ एम जी एल यहाँ पर है, ये टू एम जी एल यहाँ पर है। तो ई की जो वैल्यू है दोस्तों वो five by two M G L आ चुकी है। यहाँ से आधा और दो जोड़ेंगे तो पाँच बट्टा दो हो जाएगा। तो ई की वैल्यू हमारे पास में आ चुकी है। जो यांत्रिक ऊर्जा है, टोटल यांत्रिक ऊर्जा है, वो हमारे पास में आ चुकी है। इस को हम इक्वेशन नंबर एक के इक्वल पुट कर देंगे। हमारे पास में जो इक्वेशन नंबर एक थी वो एक बट्टा दो एम वी जीरो स्क्वायर थी। तो समीकरण एक और सात को इक्वल रखने पर समीकरण एक बराबर सात से, तो हमारे पास में इक्वेशन नंबर एक थी ई बराबर एम वी जीरो का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर सात भी ई बराबर ही है जो कि पाँच बट्टा दो एम जी एल के बराबर है। यहाँ से दो से दो कैंसिल हो जाएगा, एम से एम कैंसिल हो जाएगा, वी जीरो स्क्वायर बराबर आ गया फाइव जी एल। तो वी जीरो की जो वैल्यू है, बिंदु ए पर जो वेलोसिटी है पार्टिकल की, वो आ गई है दोस्तों फाइव जी एल। इसको मैं देता हूँ इक्वेशन नंबर सात। ये हमारे पास में बिंदु ए पर वेलोसिटी आ चुकी है दोस्तों।
अब हम बात करेंगे बिंदु बी पर जो वेलोसिटी है वो कितनी होगी। बिंदु बी पर वेलोसिटी फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले वैल्यू ज्ञात करनी पड़ेगी कि जो वैल्यू है, जो हमारे पास में इक्वेशन थी समीकरण दो, और उस इक्वेशन नंबर दो के अंदर हम ई की वैल्यू पुट करके वहाँ से हम VB की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे। समीकरण दो को दोस्तों मैं एक बार फिर से पुट कर देता हूँ। समीकरण दो ई बराबर थी हमारे पास में एक बट्टा दो M V B square plus में एम जी एल। ई का मान मैं यहाँ से समीकरण सात से पुट कर देता हूँ, जो कि पाँच बट्टा दो एम जी एल एक बट्टा दो M V B square plus में एम जी एल। इस एम जी एल को बराबर के दूसरी तरफ ले जाएंगे तो ये ढाई एम जी एल है, ये एक एम जी एल यहाँ से घट जाएगा तो तीन बट्टा दो एम जी एल बराबर हमारे पास में आ गया half M V B square. यहाँ से एम से एम कैंसिल हो गया, दो से दो कैंसिल हो गया, वी बी स्क्वायर बराबर हमारे पास में आ गया थ्री थ्री जी एल और वी बी बराबर हमारे पास में आ चुका है दोस्तों अंडररूट में थ्री जी एल, अंडररूट में थ्री जी एल हमारे पास में आ चुका है दोस्तों। अब हमारे पास में बिंदु बी पर, सी पर और ए पर जो गतिज ऊर्जा वेलोसिटी है वो आ चुकी है। अब हम बात करेंगे यहाँ पर इस क्वेश्चन के अंदर, इस एग्जाम्पल के अंदर जो हमारे को और भी वैल्यू दे रखी है कि गतिज ऊर्जाओं का अनुपात ज्ञात करना है। बिंदु बी पर गतिज ऊर्जा और बिंदु सी पर गतिज ऊर्जाओं का अनुपात ज्ञात करना है। बिंदु बी पर जो गतिज ऊर्जा है दोस्तों वो एक बट्टा दो एम वी बी स्क्वायर और बिंदु सी पर जो गतिज ऊर्जा है एक बट्टा दो एम वी सी स्क्वायर। तो यहाँ से एक बट्टा दो एम से एक बट्टा दो एम कैंसिल हो गया, V B square upon V C square आ गया। तो वी बी की जो वैल्यू है दोस्तों वो है अंडररूट में थ्री जी एल स्क्वायर करेंगे तो थ्री जी एल आ जाएगी। और वी सी की जो वैल्यू है दोस्तों वो हमने निकाली थी जी एल का रूट, तो जी एल आ जाएगा यहाँ से, जी एल से जी एल कैंसिल हो गया, के बी अपॉन में के सी, के बी अपॉन में जो के सी है वो आ गया हमारे पास में थ्री बाई वन, तीन अनुपात एक इनका अनुपात होगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं कि जो बिंदु सी है उसके पश्चात जो पथ है वो किस प्रकार का होगा। तो देखिए दोस्तों, जो गोलक है जिस दिशा के अंदर गति कर रहा है वो उसी दिशा में ही गति करेगा और जो गोलक है वो सीधा वृत्ताकार पथ पर ही गति करता रहेगा। मैं एक बार फिर से जो डायग्राम है उसकी ओर ले चलता हूँ आपको। यहाँ पर हमारे पास में वेलोसिटी है वीसी, तो जैसे ही ये जो पिंड है वो इधर गति करेगा, यदि यहाँ से डोरी को काट देंगे तो जो पिंड है वो इधर इस तरीके से गति करेगा और गुरुत्वाकर्षण बल के अधीन ये प्रक्षेप्य पथ पर गति करता है। बट यहाँ पर डोरी लगी हुई है, डोरी को नहीं काटें तो ये पिंड इधर दूर की ओर नहीं जाकर इस डोरी में फिर से तनाव उत्पन्न होगा और तनाव उत्पन्न होने की वजह से ये पिंड है जो इस वृत्ताकार पथ पर गति करता रहेगा। तो दोस्तों ये था हमारा काफ़ी महत्वपूर्ण एग्जाम्पल, सेवेंथ एग्जाम्पल, और मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये जो एग्जाम्पल है वो अच्छे से समझ में आया होगा। आज के इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।